नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। Nirjala Ekadashi भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का सबसे बड़ा दिन होता है। इस दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए आपको कुछ चीज़ अवश्य ही करनी चाहिए और कुछ चीज़ों का ध्यान भी रखना चाहिए, क्योंकि एक गलती करने से पूजा का पूर्ण फल आपको प्राप्त नहीं होता है। तो बने रहिए हमारे साथ, हम आपको बताएंगे सर्वश्रेष्ठ निर्जला एकादशी पर अवश्य करें ये चीज़, ताकि भगवान विष्णु की कृपा आपके ऊपर बन सके। लेकिन इसके पहले अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इसे सब्सक्राइब कर लें तथा बेल बटन को भी दबाएं ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। शास्त्रों में बताया गया है निर्जला एकादशी के व्रत का पुण्य अन्य सभी एकादशी के पुण्य से अधिक होता है। इस व्रत को बहुत मुश्किल माना जाता है क्योंकि गर्मी के दिनों में इस व्रत में अन्न और जल नहीं ग्रहण किया जाता है, इसलिए निर्जला एकादशी के दिन किए गए उपाय आपको पुण्य की प्राप्ति करवाते हैं। निर्जला एकादशी के कुछ खास चीज मैं आपको बता रहा हूं जो अवश्य करना है आपको इस एकादशी पर। इस दिन किया गया उपाय का फल बहुत जल्द मिलता है। इन उपाय से भगवान विष्णु के साथ माता लक्ष्मी भी जल्द प्रसन्न हो जाती है और जीवन में सुख समृद्धि धन धान की प्राप्ति होती है। एकादशी के दिन आप पीपल वृक्ष की पूजा करते हैं, पीपल की पूजा करते हैं, लेकिन पीपल पूजा के कुछ नियम होते हैं। कुछ चीज़ों को आपको ध्यान में रखकर ही पीपल की पूजा करना चाहिए। जब भी आप पीपल की पूजा करते हैं तो आप इस चीज़ का ध्यान अवश्य रखें। सबसे पहली चीज़, जो पीपल मंदिर में हो उसका पूजन करना अच्छा माना जाता है। सुनसान या गंदे जगह पर लगे पीपल वृक्ष के पूजा से आपको बचना चाहिए। एकादशी के दिन पीपल पूजा करने के बाद पीपल का स्पर्श ना करें। पीपल पर जल सुबह में चढ़ाना ज़्यादा अच्छा माना जाता है, इसलिए अगर आप जल चढ़ाना चाहते हैं पीपल वृक्ष पर तो आप सुबह के समय में चढ़ाएं, यही आपके लिए अच्छा होगा। पीपल के पास दीपक जलाते समय दीपक की बाती पूर्व दिशा की ओर रखे या नहीं तो फिर सीधा रखे। शाम के समय पीपल के पास दीपक प्रदोष काल में जलाना अच्छा होता है, यानी सूर्यास्त के 45 मिनट पहले या 45 मिनट बाद तक आप दीपक जला सकते हैं। आमतौर पर पीपल के पास रात के समय में आप दीपक ना जलाएं, न ही पीपल की पूजा करें। रात में पीपल पर दरिद्रता का वास माना जाता है। रात में पीपल की पूजा करने पर घर में दरिद्रता और गरीबी आती है। तो जब भी आप पीपल की पूजा करें इन बातों का ध्यान हमेशा रखें। अब हम आपको बताते हैं कि एकादशी के दिन आपको ये चीज़ अवश्य ही करना चाहिए। अगर आपके जीवन में कोई समस्या है, परेशानी है, तो इन चीज़ों को कर करके आप अपनी परेशानी को दूर कर सकते हैं। तो हम आपको एक एक करके छोटी छोटी उपाय बता रहे हैं। इस उपाय को आप एकादशी के दिन अवश्य करें, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। सबसे पहली चीज़, अगर आपके जीवन में पैसों की तंगी हमेशा बनी रहती है, तो आप निर्जला एकादशी के दिन भगवान विष्णु का पूजन करते समय कुछ पैसे भगवान विष्णु के सामने रख दें। फिर पूजन के पश्चात इस पैसे को अपने पर्स में रख लें। अब हर एकादशी पर पूजन के समय यह सिक्के भी पर्स से निकालकर पूजन में रखें और पूजन के पश्चात पुनः अपने पर्स में इस सिक्के को रख ले। इस उपाय को करने से पैसों की तंगी नहीं रहती है और आपका पर्स हमेशा पैसों से भरा रहता है। अगर कर्ज आपका पीछा नहीं छोड़ रहा है तो एकादशी की सुबह जल्दी उठकर स्नान करें और एक लोटा में शुद्ध जल भर लें और उसमें थोड़ा शक्कर मिला दें। इस जल को पीपल के पेड़ पर चढ़ाएं और जल चढ़ाते समय भगवान विष्णु का जो खास मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जप भी करते रहें। शाम के समय पीपल के पास घी का एक दीपक जलाएं। दीपक का बाती पूर्व दिशा में रखें। पीपल को बिना स्पर्श किए घर आ जाए। इस उपाय से भगवान विष्णु प्रसन्न होकर आपको कर्ज से मुक्ति प्रदान करते हैं। जीवन में कर्ज से अगर आप परेशान हैं तो उससे आपको निश्चित रूप से मुक्ति मिल जाती है। अगर घर में सुख शांति नहीं रहती है, घर में हमेशा कोई ना कोई बीमार रहता है, घर में आलस का वास हो गया है, तो एकादशी के शाम को घी का एक दीपक जलाएं और दीपक में एक चुटकी कुमकुम भी डाल दें। दीपक के बाती के लिए रुई के स्थान पर कलावा या मौली या लाल धागे का प्रयोग करें। अपने घर के उत्तर पूर्व कोने या अपने घर के मंदिर के उत्तर पूर्व कोने में इस दिए को किसी प्लेट या लाल कपड़े पर रख दें। इसके बाद भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी का ध्यान करें और इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्मी वासुदेवाय नमः। मंत्र जाप के बाद भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी से अपने घर में सुख शांति और धन के लिए प्रार्थना करें। इस उपाय से मां लक्ष्मी प्रसन्न होकर धन संबंधी सारी समस्याएं दूर कर देती है और आपके जीवन में धन धान की प्राप्ति होती है। लेकिन एक चीज का ध्यान रखें, दीपक का बाती उत्तर पूर्व दिशा की ओर रखें, तभी आपका ये उपाय काम करेगा। कभी-कभी आपके जीवन में आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं या काम में बार-बार अड़चन आ रही हो तो एक जटा वाला नारियल और पांच बादाम को एक लाल कपड़े में बांध ले और इसे भगवान विष्णु के मंदिर में चढ़ा दे और भगवान विष्णु से रुके हुए कार्य को पूरा करने की प्रार्थना करें। इसके बाद ओम विष्णवे नमः मंत्र का एक सौ आठ या इक्कीस बार जाप करें। इस उपाय से सारे काम बनने लगते हैं, कार्यों में समस्त बाधाएं भी दूर हो जाती है, धन धान और सुख समृद्धि की भी प्राप्ति होती है। इस दिन चूँकि काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। निर्जला एकादशी का दिन भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का सबसे उत्तम और सबसे बड़ा दिन है, इसलिए आप इस दिन जितना संभव हो आप उपाय अवश्य करें। ये उपाय आपके जीवन में निश्चित रूप से फलीभूत होगा। हम आपको कुछ चीज़ बता रहे हैं, जितना संभव हो आप अवश्य करें। निर्जला एकादशी के दिन जल में आंवले का रस डालकर स्नान करने से बहुत पुण्य प्राप्त होता है। शास्त्रों के अनुसार जो भी व्यक्ति ऐसा करता है उसके समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। निर्जला एकादशी के दिन मंदिरों में पानी से भरे जलपात्र, मटके आदि का दान भी अवश्य ही करना चाहिए। अपने घर की छतों पर पक्षियों के लिए जलपात्र रखने चाहिए ताकि पक्षी आकर उसमें पानी पी सके। निर्जला एकादशी की शाम तुलसी के सामने गाय के घी का दीपक लगाएं और ओम वासुदेवाय नमः मंत्र बोलते हुए तुलसी की ग्यारह परिक्रमा भी आप अवश्य करें। इससे घर में सुख शांति बनी रहती है और संकट भी कभी नहीं आता है। निर्जला एकादशी पर भगवान विष्णु को पीले फूल भी आपको अवश्य ही अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से आपकी हर मनोकामनाएं पूर्ण हो सकती है। निर्जला एकादशी पर भगवान विष्णु को खीर में तुलसी के पत्ते डालकर भोग लगाएं, इससे घर में शांति बनी रहती है। निर्जला एकादशी के दिन रात्रि में विष्णु जी के सामने नौ बत्तियों का दीपक जलाएं और एक दीपक ऐसे जलाएं जो रात भर जलता रहे। इससे मां लक्ष्मी अत्यंत ही प्रसन्न हो जाती है और मां लक्ष्मी कृपा अगर आपके जीवन में मिल गई तो आपके जीवन में और किसी चीज़ की कमी नहीं रहती है। निर्जला एकादशी पर पीले रंग के फूल, कपड़े एवं अनाज भगवान विष्णु को अवश्य ही अर्पित करें। बाद में ये सभी चीज़ें गरीबों को दान में दे दें। ऐसा करने से भगवान विष्णु अति प्रसन्न हो जाते हैं। निर्जला एकादशी की सुबह स्नान करने के बाद श्रीमद् भागवत कथा की पाठ करने से भगवान विष्णु अति प्रसन्न होते हैं। तो अगर आप ये कर सकते हैं, भागवत गीता का पाठ कर सकते हैं, कम से कम आप ग्यारहवां अध्याय का पाठ अवश्य करें, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। इसके साथ साथ निर्जला एकादशी पर तुलसी की माला से यथासंभव ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहें। अगर आप इस दिन रात्रि के समय में ये करते हैं तो ये भी आपके लिए काफ़ी अच्छा होता है। निर्जला एकादशी के दिन सात पीली कौड़ियाँ और सात हल्दी की गांठों को पीले कपड़े में लपेट करके तिजोरी में रखने से आपके जीवन में धन की कमी नहीं रहती है, क्योंकि इससे मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों प्रसन्न हो जाते हैं। निर्जला एकादशी पर दक्षिणावर्ती शंख की पूजा करने से भी भगवान विष्णु एवं माता लक्ष्मी निश्चित रूप से प्रसन्न होती है और इससे धन लाभ भी होता है। तो आपके घर में अगर दक्षिणावर्ती शंख है तो इसकी पूजा आप अवश्य करें। मैंने आपको बताई कि इस दिन आपको क्या अवश्य करना चाहिए, जितना संभव हो, जितना आप कर सकते हैं इस दिन अवश्य करें, क्योंकि ये बहुत बड़ा दिन है। इस दिन अगर आप उपाय करते हैं तो आपको सालों भर किसी चीज़ की दिक्कत नहीं रहती है। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है, कुछ चीज़ों का ध्यान आपको निर्जला एकादशी के दिन अवश्य ही रखना चाहिए। ये चीज़ आप भूल कर भी ना करें, अगर आप ये करते हैं तो आपकी पूजा सफल नहीं होती है। सबसे पहली चीज़, इस दिन चावल का प्रयोग ना करें। इस दिन अगर आप व्रत नहीं रखते हैं तो कम से कम चावल बिल्कुल ना खाएं। निर्जला एकादशी के दिन जल ग्रहण करना तो बिल्कुल ही मना होता है, लेकिन अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हैं तो कम से कम बिना फलाहार के रहे, आप जल पिए, लेकिन फलाहार या अन्न का सेवन न करें। इस दिन किसी की निंदा आपको नहीं करनी चाहिए। अपने माता पिता और गुरु का भी अपमान न करें, क्योंकि इन्हें भगवान का ही रूप माना जाता है। एकादशी में दिन के समय सोना या आलस करना भी वर्जित माना गया है। इससे आपकी व्रत पूर्ण नहीं होती है। अगर आप दिन में सोते हैं या आलस करते हैं तो आप ध्यान रखें, इस दिन आप दिन में ना तो सोए और ना ही आलस करें। निर्जला एकादशी पर भोजन करना भी वर्जित होता है। यदि आप रोगी हैं या किसी अन्य कारण से निर्जला एकादशी व्रत न कर सके तो आप केवल एक ही समय का भोजन करें और शाम को ही एक ही समय का भोजन करना आपके लिए उचित होगा। तो अगर आप उपवास नहीं कर सकते हैं, निर्जला व्रत नहीं कर सकते हैं, तो अगर आप भोजन करना चाहते हैं तो सिर्फ शाम के समय करें, यही आपके लिए अच्छा होगा। इस दिन सूर्योदय से पूर्व स्नान करना अनिवार्य होता है, इसीलिए आप इस दिन सूर्योदय से पूर्व उठकर स्नान कर लें और भगवान की पूजा पाठ करें। निर्जला एकादशी के दिन शाम में व्रत खोलते हुए सबसे पहले भगवान विष्णु को भोग में लगाए गए तुलसी के पत्ते का सेवन करें, इसके बाद ही कुछ मुंह में डालें। और एक सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप इस दिन व्रत करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, तो एकादशी के दिन भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा अवश्य करें। चाहे आप व्रत रखते हो या ना रखते हो, लेकिन भगवान विष्णु की पूजा आपको अवश्य ही करना चाहिए। और हो सके तो पूरे दिन मन ही मन ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का मन ही मन जाप करते रहें। भगवान विष्णु के शरण में जाइए, भगवान विष्णु आपके सारे कष्टों को हर लेंगे। तो आज मैंने आपको बताया कि निर्जला एकादशी के दिन आपको क्या अवश्य करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें तथा अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इन चीज़ों को समझ करके अगर ये चीज़ करते हैं तो उन्हें भी भगवान विष्णु की कृपा अवश्य मिलेगी। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।